उपराश्पती पद के लिए NDA के उमीदवार जस्वन सिंग ने आज अपना नामांकन दाखिल कर दिया नामांकन दाखिल करते वक्त जस्वन सिंग के साथ लालकृष्ण आडवानी समेथ NDA के कई वरिष्ट नेता मौझूद थे उपराश्पती पद के लिए UPA के उमीदवार हमित अंसारी को टक्कर देने के लिए NDA के उमीदवार जस्वन सिंग ने आज अपना नामांकन दाखिल कर दिया इस मौके पर जस्वन सिंग के साथ बीजेपी के वरिष्ट नेता लालकृष्ण आडवानी और NDA के संयोजक शरद याधा मौझूद थे लोकसभा में विपक्ष की नेता सुष्वा सुराज और राजसभा में विपक्ष की नेता आरुन जेटली भी जस्वन सिंग के नामंकन के मौके पर मौझूद रहे नामंकन दाखिर करने से पहले जस्वन सिंग के साथ NDA के रास्टपती पद के समर्थित उमीद्वार P.A. संगमा भी साथ देखे उपरास्टपती के चुनाओं में जीत के लिए 396 वोट की जरूरत है फिलाल उपरास्टपती पद के लिए चुनाओं साथ अगस्त को होगा मौजूदा समीकरों के मताबिक उपरास्टपती पद के लिए चुनाओं साथ अगस्त को होगा उपरास्टपती पद के लिए चुनाओं साथ अगस्त को होगा मौजूदा समीकरों के मताबिक